नमस्कार, prime tv में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अनुष्का सिंह। खबरों की ओर रुख करेंगे, लेकिन उससे पहले नजर इस वक्त की हेडलाइंस पर। आज शाम छह बजे होगा मोदी मंत्रिमंडल का विस्तार, शपथ ग्रहण को लेकर राष्ट्रपति भवन को दी गई जानकारी। उत्तर प्रदेश के उप मुख्यमंत्री केशव प्रसाद का ऐलान, राम भक्त कार सेवकों के नाम बनेगी सड़क। लालू के बड़े बेटे तेज प्रताप यादव की तबीयत बिगड़ी, मिलने पहुंचे तेजस्वी यादव। आज से दिल्ली के लाजपत भवन मार्केट फिर से खुलेगी, दुकानदारों को कोरोना गाइडलाइंस का करना होगा पालन। पचास परसेंट छात्रों की उपस्थिति के साथ बिहार में बारह जुलाई से खोले जाएंगे स्कूल कॉलेज, सीएम नीतीश ने ट्वीट कर दी जानकारी। तो चलिए अब रुख करते हैं खबरों का, जहां पहली खबर है मोदी सरकार के मंत्रिमंडल से जुड़ी। आपको बता दें कि मोदी सरकार ने मंत्रिमंडल विस्तार की तैयारी कर ली है। इसमें राजनीतिक समीकरण के लिहाज से जातीय और क्षेत्रीय संतुलन तो होगा ही, साथ ही युवा, अब अनुभवी, शिक्षित, ब्यूरोक्रेट को भी उन्होंने शामिल किया जाएगा। यानी जातीय समीकरण के खांचे में भी पूर्व आई ए एस, I F S, engineer आदि कैबिनेट का हिस्सा बन सकेंगे। उत्तर प्रदेश के आगामी विधानसभा चुनाव से पहले ओ बी सी प्रतिनिधित्व भी बढ़ेगा। बताया जा रहा है कि बुधवार शाम को कैबिनेट विस्तार किया जाएगा। इस विस्तार के बाद केंद्र सरकार में दो दर्जन से ज्यादा मंत्री ओ बी सी होंगे। युवाओं का भी प्रतिनिधित्व बढ़ेगा, जिससे मंत्रिमंडल के सदस्यों की औसत आयु काफी कम हो जाएगी। कैबिनेट विस्तार का खाका तैयार हो गया है। उत्तर प्रदेश और बिहार को एक बड़ा हिस्सा मिल सकता है। असल में उत्तर प्रदेश जैसे अहम राज्य में अगले साल की शुरुआत में चुनाव है। दूसरी ओर बिहार से सहयोगी दल जदयू को भी कैबिनेट में प्रतिनिधित्व देना है। इस विस्तार में अनुभव के को ऊपर रखने की बात कही गई है। ऐसे में राज्यों में बतौर मुख्यमंत्री जिम्मेदारी संभाल चुके और राज्य सरकारों में लंबे समय तक मंत्री पद संभाल चुके नेताओं को प्राथमिकता मिलेगी। वहीं इसी खबर पर तमाम जानकारी देने के लिए हमारे साथ हमारे सहयोगी शहबाज जुड़ चुके हैं। तो शहबाज, जिस तरीके से आज कैबिनेट विस्तार होना है, ऐसे में कौन कौन से मंत्री हैं जिनके नामों पर अंदेशा लगाया जा रहा है कि इन्हें मंत्रिमंडल में शामिल किया जा सकता है?
जी बिल्कुल अनुष्का, बताना चाहूंगा कि ये मंत्रिमंडल विस्तार जो है वो काफी काफी दिनों से अधर में लटका हुआ था, लेकिन आखिरकार आज मोदी के मोदी टू पॉइंट ज़ीरो की जो गवर्नमेंट है उसका जो मंत्रिमंडल का जो विस्तार है वो आज होने वाला है। करीब शाम छह बजे ये विस्तार होगा। और आपको ये बताना चाहूंगा कि जो आपकी मंत्रिमंडल का जो विस्तार होना है उसमें जो है युवाओं को ज्यादा ज्यादा तवज्जो दी जाएगी। उसमें बतौर जो मोदी जो चाह रहे हैं कि वो जो यु, युवा है वो बीजेपी की जो आने वाली सरकार है या या यूं कहें जो जिस तरह से आगे क्या रणनीति रहेगी, इसलिए युवाओं को जो है ज्यादा तवज्जो दी जा रही है इसमें इस बार के जो मोदी कैबिनेट में है। हालांकि कई पुराने दिग्गज जैसे नीतीश कुमार से लेके और असम के मुख्यमंत्री से लेके हर एक हर एक जो कैबिनेट के कई चेहरे हैं पुराने वो लाइन में हैं और काफी बड़े बड़े चेहरे, काफी दिग्गज चेहरे जो हैं वो कल से ही दिल्ली में डेरा जमाए हुए हैं। तो कहीं ना कहीं ये कयास लगाए जा रहे हैं, वो लोग भी अपनी पूरी कोशिश में है कि हो सकता है कि उन्हें भी मोदी के जो टू पॉइंट ज़ीरो के कार्यकाल में हो सकता है उनके कैबिनेट में उनको भी जगह दी जाए।
इसे कैबिनेट विस्तार का ये जो खाका तैयार हो गया है, इसमें जातीय समीकरण भी देखने को मिल रहा है, जिसमें साफ तौर पर कहा गया है कि जातीय जातीय तौर पर ओ बी सी और पिछड़े वर्गों को प्राथमिकता दी जाएगी।
जी जी जी
इसको लेकर क्या कुछ जानकारी मिल पा रही है?
जी बताना चाहूंगा अनुष्का कि जिस तरह से आगामी विधानसभा चुनाव, और चाहे वो उत्तर प्रदेश की बात करें, चाहे वो गोवा, चाहे मिजोरम, चाहे जहां भी पांच विधानसभाओं में चुनाव होने हैं, तो जिसको देखते हुए भी कैबिनेट का जो विस्तार है वो चुनाव चुनाव के आधार पर ही किया जा रहा है। और जैसा कि अभी तमाम आ, काफी दिनों से ये ओ बी सी को साधने की बीजेपी के द्वारा जो कोशिश की जा रही है, पिछड़ों को साधने की जो कोशिश की जा रही है, वो लगातार कहीं ना कहीं जाहिर हो रही है और वही कैबिनेट में भी कहीं ना कहीं देखने को मिल सकती है। क्योंकि जिस तरह से आपको बताना चाहूंगा कि बीस परसेंट जो आबादी यहाँ पर उत्तर प्रदेश में पिछड़ों की है, जिसको लेकर एक बहुत बड़ा वोट बैंक करीब चार साढ़े चार करोड़ का जो वोट बैंक है उत्तर प्रदेश में, वो करीब पिछड़े वर्गों का है। इसलिए जितनी भी तमाम पार्टियां हैं वो पिछड़ों को साधने की भरपूर कोशिश करती हैं। पिछले पिछले विधानसभा चुनाव में अगर बात की जाए तो पिछले विधानसभा चुनाव में बसपा ने बसपा का जो वोट बैंक था वो पिछड़ा।
शहबाज, आपको मेरी आवाज आ रही है? संपर्क टूट चुका है। तो बड़ी खबर इस वक्त आपको बता रहे हैं दिल्ली से, जहां पर अब मोदी कैबिनेट विस्तार होने जा रहा है। आपको बता दें कि आज कैबिनेट का शाम को विस्तार होना है, जिसको लेकर राष्ट्रपति को भी जानकारी दी जा चुकी है। वहीं लगातार सरकार ने मंत्रिमंडल विस्तार को लेकर एक खाका भी तैयार कर लिया है, जिसमें जातीय समीकरण को प्राथमिकता देने की भी बात कही गई है। वहीं कई महत्वपूर्ण चेहरे भी कैबिनेट विस्तार में शामिल हो सकते हैं, जिन्हें मंत्रिमंडल में जगह मिल सकती है।
तो आपको बता दें कि आज शाम मोदी कैबिनेट विस्तार होना है। बीते दिनों खबर आई थी कि मो, मोदी कैबिनेट मंत्रिमंडल का जो विस्तार होना था उसे दो दिन के लिए टाल दिया गया है, पर आज ये बड़ी खबर सामने आई है, जहां पर आज पीएमओ द्वारा ये जानकारी दी गई है कि आज शाम छह बजे मोदी कैबिनेट विस्तार होना है, जिसको लेकर राष्ट्रपति को भी जानकारी दे दी गई है। आपको बता दें कि इसमें मुख्य तौर पर कई अहम लोगों को भी शामिल किया जा सकता है। साथ ही जातीय समीकरण के खांचे भी तैयार कर लिए गए हैं, जिसमें कई ओबीसी चेहरों को और अन्य पिछड़े वर्गों को भी जगह मिल सकती है। साथ ही आपको बता दें कि कैबिनेट विस्तार आज किया जाना है। इस विस्तार के बाद केंद्र सरकार में दो दर्जन से ज्यादा नेता ओबीसी होंगे। साथ ही युवाओं को भी प्रतिनिधित्व दिया जाएगा, जिसके साथ ही कैबिनेट में युवाओं की भी भूमिका को बढ़ाने की कोशिश की गई है। देश में कोरोना वायरस की दूसरी लहर खत्म होने को है, लेकिन तीसरी लहर की आशंका ने स्वास्थ्य मंत्रालय और सरकार की चिंता बढ़ा दी है। कोरोना के रोजाना मामलों में कमी आने के बाद अब देश में अनलॉक की प्रक्रिया शुरू हो चुकी है। कुछ राज्यों में अभी भी कोरोना नियमों का सख्ती से पालन करवाया जा रहा है। हालांकि कुछ राज्य ऐसे हैं जहां अनलॉक के तहत स्कूल, जिम, शैक्षणिक संस्थान, शॉपिंग मॉल और बाजार खुलने लगे हैं। एक सौ ग्यारह दिनों में कोरोना वायरस के चौंतीस हजार से ज्यादा मामले सामने आए हैं और सक्रिय मामले की संख्या घटकर अब पांच लाख से कम हो गई है। सरकार ने कहा है कि देश में अभी भी कुछ राज्य ऐसे हैं जहां पॉजिटिविटी रेट दस फीसदी से ज्यादा है। अरुणाचल प्रदेश, राजस्थान, मणिपुर, केरल, मेघालय, त्रिपुरा, सिक्किम, ओडिशा और नागालैंड इनमें शामिल है। वहीं लोगों को चेतावनी देते हुए भी साफ तौर पर कहा गया है कि देश में दूसरी लहर अभी भी जारी है, इसलिए कोरोना के नियमों का पालन करना बेहद जरूरी है। उन्होंने आंकड़े पेश करते हुए कहा कि देश में कोरोना वायरस के अस्सी फीसदी से नए मामले नब्बे जिलों से सामने आ रहे हैं। हालांकि इस दौरान उन्होंने एक राहत भरी खबर भी दी। आपको बता दें कि स्वास्थ्य मंत्रालय ने कहा है कि देश में पिछले नौ दिन में लगातार पचास हजार से कम मामले रिपोर्ट हो रहे हैं। वहीं देश की राजधानी दिल्ली में आज एक लीटर पेट्रोल की कीमत सौ रुपए के आंकड़े को पार कर गई है। वहीं आज पेट्रोल पैंतीस पैसे और डीजल सत्रह पैसे प्रति लीटर महंगा हुआ है। दिल्ली में आज पेट्रोल सौ रुपए इक्कीस पैसे प्रति लीटर बिक रहा है। वहीं डीजल की बात करें तो डीजल इस वक्त नवासी दशमलव पांच तीन रुपए प्रति लीटर की बिक्री के साथ इस वक्त मौजूद है। इससे पहले सोमवार को बात करें तो सोमवार को पेट्रोल पैंतीस पैसे प्रति लीटर महंगा हुआ था। पिछले दो दिनों में कई वृद्धि के माध्यम से देश भर में ईंधन की दरें नई ऊंचाई पर पहुंच चुकी हैं। एक मई को नब्बे रुपए चालीस पैसे प्रति लीटर की कीमत रेखा से शुरू होकर राजधानी में अब पेट्रोल की कीमत सौ रुपए के पार पहुंच चुकी है, जो पिछले अड़सठ दिनों में नौ रुपए इक्यासी पैसे प्रति लीटर की तेज वृद्धि है।
इसी तरह राजधानी में डीजल की कीमतों में भी पिछले दो दिनों में आठ रुपए अस्सी पैसे की बढ़ोतरी हुई है। मई और जून के बीच इकसठ दिनों की बात करें तो इकसठ दिनों में बत्तीस दिन दाम बढ़े हैं। अधिकारियों का मानना है कि आगे आने वाले दिनों में ईंधन की कीमतें फिर से बढ़ सकती हैं और इस अवधि में खुदरा कीमतों में कमी लाने का एकमात्र तरीका केंद्र और राज्यों दोनों के द्वारा कटौती करना है। वृद्धि की भी उम्मीद है क्योंकि तेल कॉटिल ओपेक तेल की बढ़ती मांग को लेकर उत्पादन बढ़ाने पर किसी समझौते पर पहुंचने में फिलहाल अभी सब विफल रहे हैं, जिसका नतीजा है कि इस वक्त महंगाई आसमान छू रही है। देश के तमाम राज्यों में मानसून पहुंच चुका है। कई राज्यों में झमाझम बारिश देखने को मिल रही है। जिन राज्यों में मानसून की फुहारें पड़ी हैं वहां पेड़ पौधे और खेतों में हरियाली लहरा रही है। भारी बारिश के कारण मौसम विभाग ने कई राज्यों में येलो अलर्ट भी जारी कर दिया है। मौसम विभाग की ओर से जारी अलर्ट में कहा गया है कि उत्तराखंड में सात और आठ जुलाई को भारी बारिश हो सकती है। वहीं हिमाचल प्रदेश में भी सात से नौ जुलाई तक येलो अलर्ट को जारी कर दिया गया है। राज्य में ग्यारह तारीख तक मौसम खराब रहेगा। मौसम विभाग ने आगे जानकारी दी कि उत्तराखंड में आज और शुक्रवार को जोरदार बारिश हो सकती है। साथ ही पौड़ी, टिहरी, देहरादून, पिथौरागढ़, बागेश्वर और नैनीताल जिले में भारी बारिश की भी संभावना है। वहीं कई हिस्सों में वज्रपात के साथ बारिश की आशंका जताई जा रही है। इसके साथ ही पश्चिम बंगाल, बिहार, पूर्वी उत्तर प्रदेश, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, विदर्भ, तेलंगाना, आंध्र प्रदेश, तटीय कर्नाटक, केरल और तमिलनाडु के कई हिस्सों में तेज बारिश की संभावना जताई जा रही है। तो आपको बता दें कि मानसून को लेकर अभी राहत की खबर देखने को मिल रही है। लगातार मौसम विभाग ने अलर्ट जारी किया है। वहीं उन्होंने जानकारी दी है कि उत्तराखंड और हिमाचल प्रदेश में आगे आने वाले दिनों में भारी बारिश हो सकती है। साथ ही उन्होंने इन दोनों राज्यों में येलो अलर्ट भी जारी कर दिया है। फिलहाल दिल्ली और उत्तर प्रदेश में मानसून की तारीख दस बताई जा रही है। दस जुलाई तक दिल्ली में और उत्तर प्रदेश में मानसून पहुंच सकता है। इसके अलावा हम बात करें तो कई और इलाके ऐसे हैं जहां पर जोरदार बारिश की संभावना जताई जा रही है। इसके साथ ही मौसम विभाग ने जानकारी दी है कि मानसून की रफ्तार धीमी होने की वजह से इस बार दिल्ली और उत्तर प्रदेश में मानसून की गति काफी धीमी हुई है, जिसके बाद अब दस जुलाई तक मानसून आने की संभावना है। फिलहाल उत्तर प्रदेश और दिल्ली में तापमान काफी ज्यादा बताया जा रहा है, जिसकी वजह से लोग गर्मी से परेशान हैं। रामपुर के पटवाई थाना क्षेत्र में चेकिंग के दौरान पुलिस और गौ तस्करों के बीच मुठभेड़ हो गई। गौ तस्करों ने पुलिस पर फायरिंग कर दी। इस दौरान गोली लगने से एक कांस्टेबल गंभीर रूप से घायल हो गया। वहीं पुलिस की जवाबी कार्यवाही में एक गौ तस्कर के पैर में गोली लग गई, जिससे कि वो घायल हो गया। पुलिस ने कांस्टेबल और गौ तस्कर को इलाज के लिए अस्पताल में भर्ती करा दिया है। वहीं इस मामले में पुलिस ने जानकारी देते हुए बताया कि पच्चीस हजार के इनामी गौ तस्कर को गिरफ्तार कर लिया गया है।
तस्कर के पास से बारह बोर का तमंचा, जिंदा कारतूस और एक मोटरसाइकिल भी बरामद की गई है। साथ ही एक आरोपी मौके से फरार होने में भी कामयाब रहा है, जिसकी पुलिस तलाश कर रही है।
अ, हमारा एक गौकशी का मुकदमा था मिलत थाने का, उसमें एक व्यक्ति वांटेड था, उस पर पच्चीस हज़ार का इनाम था। आज पुलिस को सूचना मिली थी, मुखबिरी हुई थी कि दो लोग मोटरसाइकिल पर, उसमें से एक ही आदमी होगा, ये एक जगह से गुजरेंगे। हमने चेकिंग लगाई थी वहाँ पे। चेकिंग में इनको रोकने का इशारा किया गया मोटरसाइकिल को, तो इन्होंने रोका नहीं, भाग के आगे भगाया और पुलिस पर फायर किया इन्होंने। पुलिस ने जवाबी फायरिंग करी तो इसमें एक व्यक्ति घायल हुआ, उसके पैर में गोली लगी और साथ में हमारे एक कांस्टेबल भी घायल हुआ, उसके बाजू में इंजरी हुई। अभी इस व्यक्ति को जिला अस्पताल में भर्ती करा दिया है, इसका एक्सरे वगैरह हो गया है, डॉक्टर्स इसको हायर सेंटर रेफर कर रहे हैं।
और इसी बीच मुंबई से इस वक्त की बड़ी खबर, तो मुंबई से इस वक्त आपको बड़ी खबर बताने जा रहे हैं, जहां पर दिलीप कुमार का निधन हो गया है। आपको बता दें कि दिग्गज अभिनेता दिलीप कुमार का हुआ है निधन। अट्ठानवे साल की उम्र में उन्होंने ली है अंतिम सांस। लंबे वक्त से बीमार चल रहे थे दिलीप कुमार। मुंबई के खार हिंदुजा अस्पताल में वे भर्ती चल रहे थे, जिसके बाद आज उनका निधन हो गया है। ट्रेजेडी किंग के नाम से जाने जाते थे ये अभिनेता। तो मुंबई से इस वक्त दुखद खबर सामने आ रही है, जहां महान अभिनेता दिलीप कुमार का निधन हो गया है। आपको बता दें कि अट्ठानवे साल की उम्र में दिलीप कुमार ने आज अंतिम सांस ली है। लंबे वक्त से दिलीप कुमार बीमार चल रहे थे। वहीं आपको बता दें कि मुंबई के खार हिंदुजा अस्पताल में वे भर्ती थे, जिसके बाद आज उन्होंने अंतिम सांस ली है। वहीं आपको बता दें कि वह ट्रेजेडी किंग के नाम से भी जाने जाते थे। तो मुंबई से इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, जहां इस वक्त बॉलीवुड में दुखों का पहाड़ टूट पड़ा है। आपको बता दें कि दिग्गज अभिनेता दिलीप कुमार का अट्ठानवे साल की उम्र में निधन हो गया है। आपको बता दें कि दिलीप कुमार लंबी बीमारी के चलते खार हिंदुजा अस्पताल में भर्ती थे, जिसके बाद आज उन्होंने अंतिम सांस ली है। तो मुंबई से ये दुखद खबर, जहां ट्रेजेडी किंग का आज निधन हो चुका है। तो बॉलीवुड से ये दुखद खबर सामने आ रही है, जहां ट्रेजेडी किंग से जाने जाने वाले अट्ठानवे साल के दिलीप कुमार का निधन हो चुका है। आपको बता दें कि वे खार हिंदुजा अस्पताल में भर्ती थे, जिसके बाद आज उनका निधन हो गया है। वे लंबी बीमारी से ग्रसित थे। वहीं इस खबर पर तमाम जानकारी के लिए हमारे सहयोगी शहबाज हमारे साथ जुड़ चुके हैं। तो शहबाज, मुंबई से ये दुखद खबर सामने आ रही है, जहां महान अभिनेता दिलीप कुमार ने आज अंतिम सांस ली है। क्या कुछ कहना चाहेंगे आप?
जी बिल्कुल, बताना चाहूंगा कि फिल्मी दुनिया के वो दिग्गज अभिनेताओं में से एक दिलीप कुमार का आज का निधन हो गया। वो का, बताना चाहूंगा कि काफी दिनों से उनकी जो तबीयत है वो खराब रहती थी।
और अभी हाल ही में उनको फिर से हिंदुजा अस्पताल में तबीयत खराब होने की वजह से एडमिट कराया था और साथ में काफी उनको सांस लेने में काफी काफी तकलीफ थी और जिस कारण आज उनकी जो है वो दुखद मौत हो गई, जिससे फिल्मी फिल्मी जगत में ये काफी बड़ी क्षति मानी जा रही है, क्योंकि इनकी दिलीप कुमार जो थे वो दिग्गज अभिनेताओं में से एक गिने जाते थे, एक से बढ़कर एक हिट फिल्में दी हैं। काफी सदाबहार जो अभिनेता के तौर पर हमेशा ये जाने जाएंगे, पहचाने जाएंगे। अभिनेता दिलीप कुमार अगर बताना चाहें तो काफी दिग्गज दिग्गज जैसे शाहरुख खान जैसे लोग उनसे काफी प्रेरित रहते थे। शाहरुख खान काफी उनको पसंद करा करते थे, जब भी तबीयत खराब होती थी उनसे मिलने जरूर जाया करते थे। तो कहीं ना कहीं एक फिल्मी दुनिया के लिए बहुत बड़ी अनुष्का ये क्षति मानी जा रही है।
बहुत बहुत धन्यवाद शहबाज आपका। तो बड़ी खबर इस वक्त मुंबई से आपको बता रहे हैं, जहां पर फिल्म इंडस्ट्री को एक बड़ी क्षति हुई है। आपको बता दें कि अट्ठानवे साल की उम्र में दिलीप कुमार आज दुनिया को अलविदा कह गए हैं। आपको बता दें कि दिलीप कुमार खार हिंदुजा अस्पताल में लंबी बीमारी के चलते ग्रसित थे, जिसके बाद आज उन्होंने अंतिम सांस ली है। तो मुंबई से इस वक्त बड़ी खबर आपको बता रही है, जहां पर ट्रेजेडी किंग का देहांत हो गया है। आपको बता दें कि दिलीप कुमार लंबे वक्त से बीमार चल रहे थे, जिसके बाद उनको मुंबई के खार हिंदुजा अस्पताल में भर्ती कराया गया था, जिसके बाद आज उन्होंने अपनी अंतिम सांस ली है। तो बॉलीवुड के लिए ये एक बड़ी क्षति है। आपको बता दें कि दिलीप कुमार ने कई महान फिल्मों में काम किया था। उनकी अदाकारी के कई लोग कायल थे, उनके लाखों फैंस थे, जिनका आज दिल टूट चुका है। ट्रेजेडी किंग से जाने जाने वाले दिलीप कुमार आज हमारे बीच नहीं रहे। आपको बता दें कि उन्होंने खार हिंदुजा अस्पताल में अपनी अंतिम सांस ली है। तो बड़ी खबर मुंबई से इस वक्त सामने आ रही है, जहां पर ट्रेजेडी किंग के नाम से जाने जाने वाले अट्ठानवे साल के दिलीप कुमार ने अपनी अंतिम सांस ली। तो चलिए अब रुख करते हैं खबरों का। सहारनपुर स्वास्थ्य केंद्र में काफी लंबे समय से प्रसव पूर्व लिंग जांच केंद्र चल रहा था और जिला स्वास्थ्य आंखें मूंदे बैठा था। मामले का खुलासा तब हो सका जब हरियाणा के करनाल जिले से आई स्वास्थ्य विभाग की स्पेशल टीम ने सहारनपुर पुलिस के साथ शिवालिक विहार कॉलोनी के एक घर में छापेमारी की। पुलिस ने एक महिला सहित चार लोगों को रंगे हाथों गिरफ्तार कर लिया। साथ ही पोर्टेबल मशीन, मॉनिटर और आईपैड आदि भी जांच उपकरण में बरामद किए गए हैं। करनाल से आए स्वास्थ्य अधिकारी ने बताया कि शामली निवासी एक आशा वर्कर के द्वारा एक गर्भवती महिला को लिंग जांच के लिए भेजा गया और जांच करते हुए अभियुक्तों को हमने रंगे हाथों गिरफ्तार किया है।
उन्होंने बताया कि कई समय से लगातार करनाल स्वास्थ्य विभाग को यह सूचना मिल रही थी कि हरियाणा से लाकर तीन से चार हजार रुपए में सहारनपुर में गर्भवती महिलाओं के गर्भ की प्रसव पूर्व लिंग जांच कराई जा रही है। इसके बाद स्वास्थ्य विभाग की टीम ने पूरा प्रकरण बनाया और इस तरीके से पूरे मामले की जांच की और खुलासा किया।
जिला समुचित पदाधिकारी कम सिविल सर्जन करनाल को बार बार ऐसी सूचनाएं मिल रही थी कि करनाल की गर्भवती स्त्रियों के अवैध लिंग जांच का जो कार्य है वो सहारनपुर में हो रहा था। इसके लिए वहाँ की अथॉरिटी ने एक टीम गठित की, जिसमें मैं, मेरे साथ मेडिकल अफसर डॉक्टर संजीव और डॉक्टर मनिंदर को शामिल किया गया और इसकी जांच करने के लिए जो है आदेश दिए।
तो सहारनपुर से बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, जहां पर आज स्वास्थ्य विभाग की बड़े छापेमारी देखने को मिली। आपको बता दें कि प्रसव पूर्व लिंग जांच केंद्र अवैध रूप से चलाया जा रहा था, जिसके बाद आज करनाल पुलिस ने करनाल स्वास्थ्य की टीम ने सहारनपुर पुलिस के साथ एक घर में छापेमारी की है, जिसमें एक महिला समेत कई लोगों को गिरफ्तार कर लिया गया है। आपको बता दें कि प्रसव पूर्व लिंग जांच अवैध है और वह गैरकानूनी है। ऐसे में हरियाणा सरकार की तरफ से एक बड़ी काम, कामयाबी हासिल हुई है। आपको बता दें कि हरियाणा स्वास्थ्य विभाग को लगातार ये जानकारी मिल रही थी कि कुछ लोग इस तरीके से अवैध प्रसव लिंग जांच केंद्र चला रहे हैं, जिसके बाद आज उन्होंने छापेमारी करते हुए महिला समेत कई लोगों को गिरफ्तार कर लिया है। आपको बता दें कि उनके पास से जांच की जाने वाली मशीनें भी बरामद की गई हैं। साथ ही पुलिस ने बताया कि लगातार उन्हें सूचना मिल रही थी, जिसके बाद आज इस तरीके से धरपकड़ कार्यक्रम चलाया गया है। खबर सहारनपुर से है, जहां अवैध हथियारों के साथ युवकों का वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। बता दें कि करीब छह से ज्यादा युवकों ने अवैध हथियारों के साथ फिल्मी गानों पर वीडियो बनाया। वहीं इस वीडियो के वायरल होने के बाद पुलिस महकमे में हड़कंप मच गया। पुलिस ने एक आरोपी को मौके से गिरफ्तार कर लिया। साथ ही फरार आरोपियों का तलाश फिलहाल पुलिस कर रही है। वहीं युवकों के पास से इतनी भारी मात्रा में हथियार कहां से आए, उसकी भी जांच की जा रही है। तो चलिए आपको दिखाते हैं कि वीडियो में आखिर क्या कुछ सामने आया है। तो सहारनपुर से पूरा ये मामला देख।
राम राम। रे जब मारना हुआ कह का मार देंगे बेटे, छोटी सी गोली आगे तू कोई सौदा कोन्या। रे कोई वजह चुप रहन की लड़ ले ना, मारा भी सर्कल बोदा कोन्या।
लखनऊ के चिन्हट स्थित महात्मा गांधी प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र में जल शक्ति संसाधन मंत्री महेंद्र सिंह का दौरा। आपको बता दें कि वो दौरा करने पहुंचे, जहां उनके साथ जिलाधिकारी समेत अन्य डॉक्टर भी मौजूद रहे। दरअसल प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्रों की व्यवस्था को बेहतर करने के लिए मुख्यमंत्री yogi adityanath ने मंत्री, सांसद, विधायक समेत अन्य पदाधिकारियों से अस्पतालों को गोद लेने की बात पिछले दिनों कही थी, ताकि प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्रों की व्यवस्था की निगरानी और उसकी व्यवस्था को बेहतर बनाया जा सके। वहीं महेंद्र सिंह ने इस प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र को गोद लिया है और उन्होंने अस्पताल में Covid ward, I C U, N I C U और वहां के ऑक्सीजन प्लांट का भी जायजा लिया, जिसके बाद उन्होंने कहा कि यहां की व्यवस्था बेहतर है और कोरोना की तीसरी लहर से पहले सरकार की व्यवस्थाएं चुस्त दुरुस्त करनी ही होगी। वहीं दिल्ली वहीं आपको बता दें कि लखनऊ के डी एम अभिषेक प्रकाश भी उनके साथ वहां मौजूद रहे।
देखिए, बहुत अच्छी बात है कि जिस तरीके से आदरणीय प्रधानमंत्री जी ने पूरे भारत के लिए स्वास्थ्य पर विशेष ध्यान रखते हुए भारत सरकार ने बजट भी बढ़ाया और कोरोना के दौरान ऐतिहासिक काम किया है, उसी तरीके से उन्हीं की प्रेरणा और आशीर्वाद से आदरणीय मुख्यमंत्री जी ने भी उत्तर प्रदेश में ऐतिहासिक कार्य किया, जिसकी प्रशंसा विश्व स्वास्थ्य संगठन से लेकर के सभी लोग कर रहे हैं।
लखनऊ के आशियाना स्थित लोकबंधु अस्पताल में मरीजों को जोड़ों के दर्द से निजात मिलेगी। अस्पताल में अब आधुनिक फिजियोथेरेपी सेंटर में नई मशीन लगाई जा रही है। अभी तक अस्पताल में फिजियोथेरेपी यूनिट में मशीनों की कमी थी, इसकी वजह से दर्द से मरीजों को परेशानियां झेलनी पड़ रही थी, इसकी वजह से मरीज प्राइवेट अस्पतालों में फिजियोथेरेपी कराने को मजबूर थे। वहीं अस्पताल के जिला चिकित्सा अधीक्षक डॉक्टर अजय शंकर त्रिपाठी के मुताबिक सेंटर में कई आधुनिक मशीनें अब आ चुकी हैं।
देखिए, फिजियोथेरेपी एक ऐसी विशेष विधा है जब लोगों को दर्द में या हड्डी के दर्द में ज्वाइंट पेन होता है, गर्दन का दर्द होता है, इसमें विशेष रूप से फिजियोथेरेपिस्ट की भूमिका बड़ी अहम हो जाती है। और जब कोविड काल हम लोग का कम है, कोविड के मरीज नहीं है, तो अब हमारे यहाँ आर्थोपेडिक की ओ पी डी शुरू हो गई है, डॉक्टर्स वहाँ बैठ रहे हैं, तो हमें आवश्यकता पड़ी कि फिजियोथेरेपी यूनिट हम लोग फिर से शुरू करें और उसमें अच्छी अच्छी मशीनें जो हम लोगों ने मंगवाई हैं अभी, शॉर्ट वेव डायथर्मी है, ट्रेडमिल है, इस तरीके।
जिले की लचर कानून व्यवस्था से अपराधियों के हौसले बुलंद होते नजर आ रहे हैं। आपको बता दें कि रायबरेली में अपराधियों के अंदर कानून का खौफ खत्म हो चुका है। बता दें कि बदमाशों ने सराफा व्यवसायी से पचास लाख की फिरौती मांगी थी, जिसके बाद फिरौती न देने पर बदमाशों ने बच्चों को मारने की धमकी दी। सेंट्रल जेल लखनऊ में बंद हिस्ट्री शीटर राजू भारती ने धमकी दी है, जिसका ऑडियो भी इस वक्त वायरल हुआ है। वहीं पीड़ित ने कोतवाली महाराजगंज में मामले की शिकायत की है। सहारनपुर से सिंचाई विभाग द्वारा सैकड़ों ग्रामीणों की जिंदगी के साथ खिलवाड़ करने का मामला सामने आया है। गांव को बाढ़ से बचाने के लिए बनाई जा रही पैचिंग में अनियमितता बरतने से गांव को बाढ़ का खतरा सताने लगा है। वहीं इस मामले को लेकर ग्रामीणों में रोष बना हुआ है। हालांकि विधायक नरेश सैनी भी अनियमितताओं को लेकर नाराजगी जाहिर कर चुके हैं।
मिलावट नहीं है, ये जो इनसे इन, हम काम करने के लिए मना कर गए थे, जो कुछ लेबर ने डाल दिया वो निकाल लिया।
ठेकेदार के अंडर काम हो रहा होगा।
हाँ ठेकेदार
ठेकेदार कौन है?
ठेकेदार कौन है?
ठेकेदार मेरठ की है,
मेरठ के हैं। किस कंपनी के नाम टेंडर है?
आप जांच पाए थे, आपको क्या कमी पाई गई? क्या ग्रामीणों की शिकायत सत्य है उसमें?
किस कंपनी के नाम टेंडर है? एक मिनट, किस किस कंपनी के नाम टेंडर है ये?
वो निकलवा दिए गए। आ, आप ऑफिस में
नहीं नहीं नहीं, बात सुनिए, मैं इलेक्ट्रिक मीडिया वाला हूँ, मैं प्रिंट मीडिया नहीं। किस कंपनी के नाम टेंडर है ये?
प्रीति के नाम है,
प्रीति के नाम है। कितने का लगभग है?
अब वो आप वहाँ ऑफिस आए, ऑफिस
कितने का लगभग है? नहीं, आप मौके पे हैं।
दूरी कितनी है? कितनी?
कितनी दूरी है? और नहीं नहीं नहीं, मैं ऑफिस में नहीं आना है।
ऑफिस का जाए आप।
मैं
चलो मैं यहाँ यहाँ गांव में चल,
कितने कितनी दूरी है इसकी?
गांव में गांव में अनुज के पास चल रहे हैं आज।
आप जवाब नहीं दे रहे।
औरैया के काशीराम कॉलोनी में रहने वाले एक युवक की संदिग्ध हालत में मौत हो गई, जिसके बाद परिजनों ने पुलिस को इस मामले की सूचना दी। वहीं मौके पर पहुंची पुलिस ने शव को पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है। पुलिस के आला अधिकारियों के अनुसार मामले की जांच की जा रही है। जो भी दोषी होगा उसके खिलाफ सख्त कार्यवाही की जाएगी।
औरैया में कांसीराम कॉलोनी के रहने वाले बबलू उर्फ लल्ला सन ऑफ मुन्ना खान, जिनकी उम्र तेईस वर्ष है, ये घर से निकले हुए थे। इनकी भाभी ढूंढते हुए गई हैं तो ये एक रिक्शे पर बैठे हुए थे और अर्ध बेहोशी की अवस्था में उनको मिले हैं। उनके द्वारा उन्हें घर ले आया गया, जहां पर फिर उनकी डेथ हो गई है। परिजनों द्वारा तमाम तरीके के आरोप लगाए जा रहे हैं। संदिग्ध परिस्थितियों में मौत हुई है।
सोनभद्र के मधुपुर में इंडियन बैंक की लघु शाखा में बदमाशों ने हमला बोल दिया। बता दें कि पल्सर सवार तीन युवक आए और आधार कार्ड से पैसा निकलवाने के लिए बोले। वहीं एक आदमी कैश काउंटर की तरफ गया और काउंटर में रखे ग्यारह लाख सात हजार रुपए लेकर वहां से फरार हो गया। वहीं इस घटना से लोगों में दहशत का माहौल बना हुआ है। मौके पर पहुंची पुलिस टीम ने मामले की जांच शुरू कर दी है और बदमाशों को पकड़ने के लिए टीम भी गठित कर दी गई है।
तो सोनभद्र से पूरा मामला सामने आया है, जहां लघु शाखा में लूट की वारदात को अंजाम दिया है। आपको बता दें कि कुछ बदमाशों ने बैंक में घुसकर लूट की वारदात को अंजाम दिया, जिसके बाद वह कई लाख नकदी लेकर मौके से फरार हो गए। फिलहाल पुलिस पूरे मामले की जांच कर रही है।
सी सी टी वी नहीं लगा हुआ है, दूसरे दुकान से देखा गया है तो उसमें स्थिति उतनी स्पष्ट नहीं हो पा रही थी, लेकिन जब इस तरह की घटना किए होंगे तो हम उम्मीद करते हैं कि निश्चित ही उनके हाथ में कोई ऐसी चीज़ रही होगी जिससे कि उन्होंने धमकाने का काम भी किया होगा। और हमारे जनपद में करीब सौ के आसपास इस तरह के ग्राहक सेवा केंद्र होंगे और अब इनको भी इनकी भी सुरक्षा रिव्यू कराने की आवश्यकता है। सबसे मैं अनुरोध करता हूं कि वे अपने वर्क प्लेस को थोड़ा सुरक्षित बनाएं और जो उनका डेस्क होता है, डेस्क के ऊपर शीशे की केबिन बनाते हैं, उसके ऊपर भी एक उनको मजबूत जाली लगानी चाहिए ताकि कोई ज़बरदस्ती आकर के अंदर जहाँ पर उनका कैश वगैरह उनके ड्रॉर में होता है वहाँ आकर के कोई लूटपाट की घटना।
और इसी के साथ फिलहाल खबरों में इतना ही। देश दुनिया की बाकी की तमाम खबरों के लिए आप बने रहिए prime tv के साथ। नमस्कार।